Hello friends, मेरा नाम है Hasmita. Welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही क्रंची एंड मज़ेदार सा स्नैक जो कि है Vegetablepinwheel. इसे बनाना बहुत ही आसान है और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दे, वीडियो को लाइक करें। तो चलिए जल्दी से बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिया एक बोल, इसमें डालेंगे मैदा 1.5 कप, ये लगभग 180 ग्राम्स है। अब इसमें डालेंगे नमक 1 टीस्पून, इससे ज़्यादा नहीं डालेंगे और एक बार अच्छे से मिला देंगे ताकि जो नमक है ना वो मैदे के साथ अच्छी तरह मिल जाए। अब इसमें डालेंगे मोइन। मोइन यानी ऑयल या फिर घी। अभी मैंने यहाँ पर 2 टेबलस्पून ही डाला है। इसे अच्छी तरह रब कर देंगे। इसे अच्छी तरह रब करना बहुत ही ज़रूरी है, तभी हमारे जो पिनव्हील है ना वो खस्ता बन पाएंगे। मुट्ठी बांध कर देख लेते हैं। आप देख सकते हैं अभी मुट्ठी अच्छी तरह नहीं बंध रही है, यानी कि जो हमारा मोइन है ना वो अभी ठीक नहीं है। 1 टेबलस्पून और डाल देते हैं। एक बार फिर से अच्छी तरह मसल लेंगे। अब आप देख सकते हैं मुट्ठी अच्छी तरह बंध रही है, यानी कि अब जो मोइन है ना वो एकदम परफेक्ट है। अब इसमें डालेंगे पानी। मैंने यहाँ पर अभी फ़िलहाल 1/3 कप ही लिया है, अगर और ज़रूरत होगी तो बाद में ले लेंगे। पानी को धीरे धीरे कर कर ही डालेंगे क्योंकि हमें जो डो है ना वो सेमी सॉफ्ट बनाना है, ना ही ज़्यादा सख्त होना चाहिए और ना ही ज़्यादा सॉफ्ट, तभी हमारे जो पिनव्हील है ना वो खस्ता बन पाएंगे। पानी को हमेशा धीरे धीरे कर कर ही डालें क्योंकि अगर ज़्यादा डल गया तो गड़बड़ हो सकती है। अच्छी तरह मैदे को हथेली की बैक साइड से मसल लेंगे और अब मुझे डो परफेक्ट लग रहा है। इसे 10 मिनट के लिए ढक कर रख देंगे। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर 1/3 कप पानी लिया था, ये पूरा लग गया है और साथ में मेरे 2 टेबलस्पून पानी और लगा था। अब चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो Vegetablepinwheel बना ही रहे हैं तो देख लेते हैं कौन कौन सी मैंने यहाँ पर सब्जियाँ ली हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिया है एक मीडियम साइज़ का प्याज बारीक कटा हुआ। फिर मैंने यहाँ पर लिया है एक मीडियम साइज़ का टमाटर बारीक कटा हुआ। साथ ही में मैंने लिया है 1/4 कप बारीक कटी हुई शिमला मिर्ची। मैंने यहाँ पर लाल और हरी रंग दोनों इस्तेमाल करी है। फिर मैंने यहाँ पर लिया आधा कप बारीक कटी हुई पत्ता गोभी और साथ ही में मैंने लिया है 1/4 कप बारीक कटी हुई गाजर। ये एक मीडियम साइज़ की गाजर थी। साथ ही में ले लेंगे हैंडफुल ऑफ बारीक कटा हुआ हरा धनिया। चलिए तो फिलिंग की तैयारी कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर लिया एक पैन। पैन में डालेंगे 2 to 3 teaspoon of oil. Oil हमें यहाँ पर ज़्यादा नहीं चाहिए। ऑयल के गर्म होते ही इस पर डाल देंगे प्याज और प्याज को हम 30 सेकेंड्स के लिए फ्राई कर लेंगे लो टू मीडियम फ्लेम पर। तो प्याज अच्छी तरह फ्राई हो चुका है तो इसमें डाल देंगे बारीक कटा हुआ टमाटर। इसे भी 30 सेकेंड्स के लिए फ्राई कर लेंगे। हमें यहाँ पर जो सब्जियाँ हैं ना बस कुछ सेकंड्स के लिए भूननी है ताकि इनका जो कच्चापन है ना वो निकल जाए। फिर इसमें डाल देंगे कैप्सिकम।
और साथ ही में डाल देंगे गाजर और इन्हें भी कुछ सेकंड्स के लिए फ्राई कर लेंगे। गाजर और कैप्सिकम भी थोड़ी सॉफ्ट हो चुकी है, तो अब इस पर डाल देंगे पत्ता गोभी। पत्ता गोभी को अच्छी तरह मिला लेंगे बाकी सब्जियों के साथ और इसे भी कुछ सेकंड्स के लिए पका लेंगे। पत्ता गोभी डालने के बाद जो हमें सब्जियां हैं ना वो ज़्यादा देर नहीं पकानी है, क्योंकि अगर पत्ता गोभी ने पानी छोड़ दिया ना तो फिलिंग बनाने में दिक्कत आ सकती है। तो इसीलिए यहाँ पर फटाफट डाल देते हैं मसाले। तो मसालों में सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिया है रेड चिली पाउडर 1 टीस्पून, फिर डालेंगे हल्दी पाउडर हाफ टी स्पून, फिर डालेंगे गरम मसाला पाउडर हाफ टी स्पून और साथ ही में डाल देंगे नमक स्वाद अनुसार। मैंने यहाँ पर 1 टीस्पून डाला है। एक बार अच्छी तरह मसालों को मिला देंगे और कुछ सेकंड्स के लिए पका लेंगे ताकि इनका जो कच्चापन है ना वो निकल जाए। तो अब आधा मिनट हो चुका है, सब्जियां अच्छी तरह पक गई हैं। फ्लेम को ऑफ करेंगे और फिलिंग को ठंडा होने के लिए साइड में रख देंगे। तब तक चेक कर लेते हैं डो कि वो सेट हुआ है या नहीं। अब आप देख सकते हैं डो एकदम बढ़िया सेट हो चुका है, एकदम परफेक्ट लग रहा है। इसे एक फ्लैट सरफेस पे निकाल देंगे और इसे एक बाहुबली नाइफ से, यानी आप नॉर्मल नाइफ से भी कर सकते हैं, 2 पार्ट्स में डिवाइड कर देंगे और इन दोनों के बड़े बड़े पेड़े बनाकर तैयार कर लेंगे। प्रोसेस तो वही सेम है जैसे रोटी बनाते हैं, लेकिन पेड़े का साइज़ थोड़ा बड़ा रखना है। अब इसे एक रोलिंग पिन की मदद से काफ़ी लंबा रोल करेंगे, लेकिन हो सकता है ये चिपक जाए क्योंकि हमें इसके बाद में रोल भी बनाना है। तो सेफ्टी पर्पज़ के लिए थोड़ा सा मैदा छिड़क देंगे सरफेस पर। आप देख सकते हैं मैंने काफ़ी लंबा रोल कर लिया है और ना ही ज़्यादा ये मोटा है और ना ही ज़्यादा हमें पतला रखना है, क्योंकि अगर आपने इसे पतला रोल कर दिया ना तो ये फिलिंग को होल्ड नहीं कर पाएगा, इसलिए इसे थोड़ा मीडियम साइज़ में ही रखें। अब इसके ऊपर वो फिलिंग डाल देंगे जो हमने बनाकर रखी है। मैंने यहाँ पर लगभग 2.5 बड़े चम्मच फिलिंग डाली है, ज़्यादा भी ना डालें नहीं तो ये होल्ड नहीं कर पाएगा फिलिंग को। इसे अच्छी तरह स्पून या फिर हाथों की मदद से फैला देंगे और स्पून की बैक साइड से ना इसे थोड़ा थोड़ा प्रेस भी कर देंगे ताकि ये चिपक जाए। अब इसे धीरे धीरे हल्के हाथों से प्यार से रोल करते जाएंगे। आप देख सकते हैं स्टेप को थोड़ा धीरे धीरे ही करें और इसकी जो साइड्स है ना उसे सील कर देंगे ताकि जो फिलिंग है ना वो साइड से निकल ना जाए। अब नाइफ़ की मदद से आगे पीछे करते हुए एकदम धीरे धीरे से काटते जाएंगे। एकदम ना काटे नहीं तो ये चिपक जाएगा और इसकी जो हमने लेयर्स बनाई है ना वो अच्छी तरह नहीं बन पाएंगी। आप देख सकते हैं मैंने अच्छी तरह काट लिया है। अब हाथ में लेकर इसे बस फ्लैट कर देंगे और आप देख सकते हैं हमारा पिनव्हील बनकर तैयार है फ्राई होने के लिए। अब ये फ्राई होने के लिए तैयार है, बस एक स्टेप और बाकी है। तो मैंने यहाँ पर लिया है 2 बड़े चम्मच कॉर्नफ्लावर के, साथ ही में लिए हैं 2 बड़े चम्मच मैदा। इसमें डाल देंगे पानी 6 टेबलस्पून और इसका एक गाढ़ा सा मिश्रण बनाकर तैयार कर लेंगे।
आप देख सकते हैं हमें इस तरह की कंसिस्टेंसी चाहिए, इसमें बिल्कुल भी गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए। अभी एकदम परफेक्ट दिख रहा है। अब इसमें डाल देंगे पिनव्हील जो हमने बनाकर तैयार करा था, इसे इस तरह डिप कर देंगे। अभी एकदम तैयार है फ्राई होने के लिए। तो मैंने यहाँ पर तेल पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिया था। एक एक कर कर सारे पिनव्हील डाल देंगे और इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर फ्राई कर देंगे। इसे हाई फ्लेम पर बिल्कुल भी फ्राई ना करें, नहीं तो ये ऊपर से पक जाएंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे। और इसे एकदम गोल्डन ब्राउन होने तक पलट पलट कर पका लेंगे। इसे गोल्डन ब्राउन होने में 8 से 10 मिनट आराम से लग जाते हैं। इस आप देख सकते हैं एकदम गोल्डन ब्राउन दिख रहे हैं। मैं इसे टिश्यू पेपर पे निकाल लेती हूँ। मैंने सेम प्रोसेस से सेकंड बैच भी तैयार कर लिया है। एक बात ध्यान रखें, इसे हाई फ्लेम पर बिल्कुल भी ना पकाएं, नहीं तो ये बिल्कुल भी अच्छे नहीं बनेंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे। और जब भी आप कोई चीज़ फ्राई करते हैं और आपको लगे कि तेल में आने वाले जो बबल्स हैं वो ख़त्म हो चुके हैं या फिर कम हो गए हैं, ये इंडिकेशन होता है कि आपकी जो चीज़ है वो अच्छी तरह पक चुकी है। आप देख सकते हैं पैन में बबल्स आना कम हो गए हैं। तो पिनव्हील हमारे बनकर तैयार है, एकदम गोल्डन ब्राउन लग रहे हैं। तो टिश्यू पेपर पे निकाल लेते हैं और गर्मा गर्म सर्व करेंगे। आप देख सकते हैं कितना खस्ता बनकर हमारे तैयार हुए हैं पिनव्हील और कितने बढ़िया लग रहे हैं। इसे सर्व करेंगे टमाटो केचप के साथ। तो दोस्तों कैसी लगी आपको आज की मेरी ये वीडियो? अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दे, वीडियो को लाइक करें। अच्छी लगी हो तो एक बढ़िया सा कमेंट कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। नहीं अच्छी लगी हो तो उसका कारण ज़रूर बताएं। तो मिलती हूँ आपसे इसी तरह एक बढ़िया सी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।